आज हम लोग gas testing exam में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डील करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें है कि गैस की परिभाषा क्या है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि गैस चार चार स्टेट ऑफ मैटर नॉर्मली होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। तो सॉलिड, लिक्विड, गैस, तो गैस एक स्टेट ऑफ मैटर है, ठीक है। तो गैस प्योर गैस हो सकता है जो कि एक सिंपल एलिमेंट का बना हुआ है, जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, इसमें एक ही एलिमेंट है, सिर्फ ऑक्सीजन है। नाइट्रोजन में सिर्फ नाइट्रोजन है, ठीक है, हाइड्रोजन में सिर्फ हाइड्रोजन है। या फिर ये कंपाउंड मॉलिक्यूल हो सकता है, जैसे कि मीथेन हो गया, ठीक है, इथेन हो गया, इसमें कार मीथेन है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, ठीक है। उसी तरह सी ओ टू हो गया, इसमें कार्बन है, ऑक्सीजन है। तो ये कंपाउंड मॉलिक्यूल हो सकता है। तो गैस का प्रॉपर्टी क्या क्या है? तो गैसेस में क्या होती है कि गैस को कंप्रेस करना यानी उसको दबाना बहुत आसान है। किसी एक कंटेनर में हम लोग उसको डालें और कंटेनर को जितना छोटा कर दें तो गैस क्या होता है, उसका रूप ले लेता है, ठीक है। और गैस को जिस भी कंटेनर में रखते हैं वो पूरे कंटेनर को ऑक्यूपाई कर देते हैं, ठीक है। गैस का कोई डिफिनिट शेप, कोई फिक्स्ड शेप सॉलिड के टाइप नहीं होता है। उसी तरह गैस का कोई वॉल्यूम नहीं होता है। गैस को जिस कंटेनर में हम लोग डालेंगे वो उस पूरे कंटेनर में फैल जाएगा। और गैस क्या करता है कि पूरा कंटेनर को ऑक्यूपाई कर लेता है, ठीक है। और गैस बहुत कम डेंस होता है, यानी कि गैस का घनत्व तो बहुत कम होता है। तो जैसे एयर है, एयर गैस है कि नहीं? बिल्कुल, एयर एक गैस है। तो एयर एक्चुअली गैस नहीं, वो मिक्सचर ऑफ गैसेस है, ठीक है। जैसे nitrogen, oxygen, carbon dioxide, methane, hydrogen, बहुत सारा गैसेस एयर में पाए जाते हैं। सेकेंड क्वेश्चन क्या है? Degree one gaseous seam, degree one gassy mines, ठीक है, या गैसी सीम। तो डिग्री वन इसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे? तो rate of methane emission, methane emission का जो रेट है वो कितना है? One metre cube per ton of coal mined. कि अगर हम लोग एक टन कोयला निकाल रहे हैं तो मीथेन एमिशन कितना हो रहा है? एक मीटर क्यूब से कम हो रहा है, ठीक है। तो कैसे डिफाइन करेंगे? मीथेन एमिशन रेट क्या है? एक मीटर क्यूब से कम है पर टन ऑफ कोल माइंड। कि यदि हम लोग एक टन कोयला निकाल रहे हैं तो मीथेन एमिशन का रेट एक परसेंट एक मीटर क्यूब से कम है, ठीक है। या फिर जनरल बॉडी ऑफ एयर में परसेंटेज इन्फ्लामेबल गैस का कितना है? 0.1% से कम है। जनरल तीसरा क्वेश्चन है, जनरल बॉडी ऑफ एयर से आप क्या समझते हैं? तो जनरल बॉडी ऑफ एयर कि किसी एक जगह पे जो एयर पाया जा रहा है उसमें कौन कौन सा गैसेस कितना मिक्सचर में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? जनरल बॉडी ऑफ एयर। तो वो general body of air atmosphere में अगर पाया जा रहा है तो उसमें क्या क्या मिक्सचर है, हमको पता है। तो वो नाइट्रोजन 79.04 है, nitrogen plus inert gases, oxygen 20.93 है, सीओ कितना है, जीरो रहता है, सीओ टू कितना रहता है, 0.03 रहता है। उसी तरह माइन एयर का general composition of mine air, ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि ऑक्सीजन 20.93 से कुछ कम रहता है, नाइट्रोजन और इनर्ट गैसेस कांस्टेंट रहते हैं, सी ओ टू कुछ ज़्यादा होता है और सी ओ भी थोड़ा बहुत पाया जाता है। एक खुली बत्ती और एक फ्लेम सेफ्टी बत्ती में क्या अंतर है? खुली बत्ती क्या है कि कोई भी हम लोग जैसे कैंडल जला रहे हैं वो एक खुला बत्ती है, लेकिन फ्लेम सेफ्टी लैंप क्या है कि वो बत्ती फ्लेम सेफ्टी लैंप के अंदर जो जल रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लेम सेफ्टी लैंप की बत्ती। तो खुली बत्ती क्या कर सकता है, आसपास के मीथेन एयर मिक्सचर में एक्सप्लोजन करा सकता है, लेकिन फ्लेम सेफ्टी लैंप का बत्ती मीथेन एयर में एक्सप्लोजन नहीं करा सकता, ठीक है। सेफ्टी बत्ती को सेफ्टी बत्ती क्यों कहते हैं? इसी रीज़न से उसको सेफ्टी बत्ती कहते हैं कि वो अगर आग जल रहा है और सराउंडिंग में अगर मीथेन का परसेंटेज 5.4 से ज़्यादा है, एक्सप्लोजिव मिक्सचर अगर है मीथेन एयर का, फिर भी वो उसको क्या करेगा, एक्सप्लोड नहीं कराएगा, इसलिए उसको हम लोग क्या करते हैं, सेफ्टी बत्ती कहते हैं। अब है फ्लेम सेफ्टी लैम्प से कौन कौन सी जांच की जा सकती है? तो सबसे पहला है मीथेन की जांच की जा सकती है, कितना परसेंटेज है। ऑक्सीजन डेफिशिएंसी, ऑक्सीजन की कमी की जांच की जा सकती है, और ब्लैक डैम्प एक्सेस में है तो उसका भी जांच हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला मीथेन का परसेंटेज को हम लोग नाप सकते हैं फ्लेम के हाइट को देख के। दूसरा है ऑक्सीजन डेफिशिएंसी, तो एक परसेंट ऑक्सीजन कम होने से क्या होता है, थर्टी परसेंट उसका लाइट कम होते जाता है, ठीक है। उसी तरह ब्लैक डैम्प अगर ज़्यादा रहता है तो भी क्या होता है, ऑक्सीजन वहाँ कम होता है और उसका लाइट डेफिशिएंट होता है, ठीक है। और सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट से कम में आग, सॉरी, फ्लेम सेफ्टी लैंप बुझ जाता है, ठीक है। तो कहीं हम लोग जा रहे हैं और वहाँ अचानक फ्लेम सेफ्टी लैंप हमारा बुझ जा रहा है, इसका अर्थ है कि उस रीजन में ऑक्सीजन 17.5 परसेंट से कम है। तीन परसेंट मीथेन वाली वातावरण में एक मोमबत्ती रख देने पर क्या हो सकता है? तो तीन परसेंट वातावरण में अगर हम एक मोमबत्ती जला के रखेंगे तो क्या होगा, मोमबत्ती का हाइट, फ्लेम का हाइट क्या होगा, बहुत बढ़ जाएगा, लगभग अठारह एम एम हो जाएगा, ठीक है। फिर है आठवां क्वेश्चन कि आप प्रतिशत जांच कैसे करेंगे। तो प्रतिशत जांच करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फ्लेम सेफ्टी लैंप में टेस्टिंग फ्लेम बनाएंगे। तो उसको कैसे बनाते हैं, तो फ्लेम सेफ्टी लैंप के बत्ती को कम करते जाएंगे हम लोग विक एडजस्टर की मदद से, और फिर लास्ट में जब ब्लू और उसके ऊपर एक येलो डॉट रह जाएगा तो टेस्टिंग फ्लेम बन जाएगा, ठीक है। उस टेस्टिंग फ्लेम बने हुए फ्लेम सेफ्टी लैंप को धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, रूफ की ओर ले जाएंगे और रूफ के लास्ट टॉप तक ले जाके हम लोग क्या करेंगे, मीथेन का परसेंटेज नापेंगे, ठीक है।
फिर नौवां क्वेश्चन है, आप जमा जाँच कैसे करेंगे? तो जमा जाँच को हम लोग क्या कहते हैं, एक्युमुलेशन टेस्ट भी कहते हैं। तो एक्युमुलेशन टेस्ट करते हैं हम लोग नॉर्मल फ्लेम के साथ करते हैं या नॉर्मल फ्लेम से थोड़ा सा कम उसको करते हैं। उसको टेस्टिंग फ्लेम बिल्कुल नहीं बनाते, उसको नॉर्मल फ्लेम या उससे थोड़ा सा कम वीक को, बत्ती को थोड़ा सा कम करते हैं और उससे हम लोग क्या करते हैं, उसको धीरे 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 रूफ के ऊपर तक ले जाते हैं एक्युमुलेशन टेस्ट करने के लिए। और अगर तीन परसेंट से ज़्यादा एक्युमुलेशन टेस्ट में बताएगा तो सपोज़ तीन परसेंट से ज़्यादा मीथेन अगर हमको किसी पॉइंट पे मिल गया तो कैसे पता चलेगा तीन परसेंट से ज़्यादा है? तो जैसे तीन परसेंट से ज़्यादा मीथेन होगा तो वो जो फ्लेम हो, वो जो बत्ती होगा, जो फ्लेम जल रहा है, उसमें स्प्रिंगिंग जंपिंग एक्शन आएगा, यानी कि वो फ्लेम थोड़ा ज़्यादा ऊँचा हो जाएगा और उसमें उछलना टाइप का एक्शन आएगा, उसको हम लोग स्प्रिंगिंग जंपिंग एक्शन बोलते हैं। तो जिस पॉइंट पे ही वो एक्शन आने लगा तो हम लोग क्या करेंगे, और ऊपर नहीं ले जाएँगे, हम लोग समझ जाएँगे कि हाँ तीन परसेंट से ज़्यादा मीथेन है, फिर धीरे धीरे हम लोग लैंप को नीचे ग्राउंड के लेवल में ले आएँगे, ठीक है, फिर ऊपर हम लोग नहीं जाएँगे। और अगर हम लोग तीन परसेंट से कम है, टॉप तक ले गए रूफ के, और हम लोग पाए कि मीथेन तीन परसेंट से कम है, कोई स्प्रिंगिंग जंपिंग एक्शन ऑब्जर्व नहीं किए हम लोग फ्लेम में, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, आगे टेस्टिंग फ्लेम बना के परसेंटेज टेस्ट निकाल करेंगे, उससे एग्जैक्ट परसेंटेज ऑफ मीथेन निकालेंगे, ठीक है। अब है जमा जाँच पहले क्यों किया जाता है? तो हम लोग जमा जाँच नॉर्मल फ्लेम के साथ करते हैं, तो नॉर्मल फ्लेम बड़ा होता है तो उसका क्या होता है कि टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो उससे जल्दी जल्दी एयर अंदर आता है, ठीक है, तो जमा जाँच जल्दी हो जाता है। प्लस क्या है कि वो नॉर्मल फ्लेम जल रहा है तो उसमें प्रोडक्ट्स ऑफ कंबशन की जलने के बाद क्या बन रहा है, तो सी ओ टू और वाटर वेपर बनता है। तो जब ज़्यादा वो बन जाता है तो वो क्या करता है, आग को बुझा देता है। तो सपोज़ अगर मीथेन ज़्यादा था तो मीथेन जल के सी ओ टू और H two O water vapour बनेगा, तो वो क्या करेगा, आग को बुझा देगा। तो उससे क्या होगा कि खतरा होने का चांस कम है। तो जमा जाँच क्या होता है, उसमें खतरा होने का चांस कम है। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट्स ऑफ कंबशन जो वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रहा है वो उस आग को बुझा देता है, ठीक है। और अगर हम लोग टेस्टिंग फ्लेम के साथ करेंगे तो हो सकता है एक्सप्लोजन होने का खतरा हो। अब तेल सेफ्टी बत्ती के विभिन्न पुर्जों का नाम बताएँ, तो उसको हम लोग बुक से देख लेंगे। जैसे कि सबसे पहला है कैरिंग हुक है, दूसरा टॉप वाला हुड है, वेंट होल्स है, बोनेट है, दो वायर गॉज है, पिलर है, ठीक है, विक है, विक एडजस्टर है, विक रिटेनर है, ग्लास रिटेनर रिंग है, ऑयल वेसल है, वो बत्ती या उसको पलीता जिसको बोलते हैं, उसको इंग्लिश में विक बोलते हैं, वो है, ठीक है।
अंडरग्राउंड में आप तेल सेफ्टी बत्ती को कहाँ रखेंगे? तो तेल सेफ्टी बत्ती को हम लोग क्या करेंगे, कभी भी दीवार से लटका के नहीं रखेंगे या फिर किसी खूंटे खंबे से लटका के नहीं रखेंगे। उसको चाहे तुम लोग हाथ में पकड़ के लेके जाएँगे और अगर उसको रखना ज़रूरी ही हो तो किसी पर्सन के चार्ज में उसको दे देंगे, उसको हम लोग इधर तिधर ऐसे नहीं रखेंगे। और अगर उसको लटका के रखना है तो क्या होता है, एक रस्सी टाइप का स्ट्रक्चर रहता है जो ऊपर से लटका रहता है, उसमें हम लोग उसको लटकाते हैं, ठीक है। उसको हम लोग ऐसा जगह लटकाते हैं कि जहाँ से वो कहीं आसपास के कोल डस्ट को इग्नाइट नहीं कर पाए, ठीक है। तो उसको वर्टिकली बीचों बीच माइंस के हम लोग लगा के रख सकते हैं, लेकिन वैसा हम लोग जनरली करते नहीं, अगर कर रहे हैं तो बहुत कम टाइम के लिए करते हैं, ठीक है। आप तेल सेफ्टी बत्ती से सी ओ टू गैस कैसे जाँच करेंगे? तो सी ओ टू गैस हम लोग नॉर्मली जाँच नहीं कर पाएँगे। अगर बहुत ज़्यादा सी ओ टू गैस रहेगा एयर में तो क्या होगा, फ्लेम सेफ्टी लैम्प का लाइट कम होने लगेगा, तो हम लोग समझ जाएँगे सी ओ टू गैस है। लेकिन हम लोग नॉर्मली सी ओ टू गैस का परसेंटेज फ्लेम सेफ्टी बत्ती से नहीं बता सकते हैं। ऑक्सीजन की कमी होने पर तेल सेफ्टी बत्ती क्या संकेत देगा? तो फ्लेम सेफ्टी लैम्प का लाइट घटना शुरू होगा। एक परसेंट ऑक्सीजन अगर कम होता है तो लाइट तीस परसेंट घटते जाता है, ठीक है। तेल सेफ्टी बत्ती के सबसे महत्वपूर्ण पुर्जा कौन सा है और क्यों? तो सबसे महत्वपूर्ण पुर्जा जो है उसका दो वायर गॉजेस है, क्योंकि उसी प्रिंसिपल पे फ्लेम सेफ्टी लैम्प काम कर रहा है। वो वायर गॉजेस क्या होता है कि वो फ्लेम सेफ्टी लैम्प का जो गर्म गैसेस निकलते हैं वो उसके थ्रू होके गुजरते हैं, तो वो क्या करता है, हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है और फिर उस हीट को बड़े एरिया में रेडिएट कर देता है, यानी बड़े एरिया में फैला के उसको बाहर करता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जो गैस बाहर निकल रहा है उसमें उतना तापमान नहीं रह जाता है कि वो आसपास के मीथेन में आग लगा सके, ठीक है। तो इसलिए वायर गॉज सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसी पे पूरा फ्लेम सेफ्टी लैम्प का फंक्शनिंग बेस्ड है, उसी प्रिंसिपल पे फ्लेम सेफ्टी लैम्प काम कर रहा है। अब है किन किन परिस्थितियों में तेल सेफ्टी बत्ती काम नहीं करेगा। अगर फ्लेम सेफ्टी लैम्प को हम लोग ठीक से असेंबल नहीं करेंगे, ठीक से अगर उसको हम लोग जोड़ेंगे नहीं, कहीं एस्बेस्टस पैकिंग रिंग नहीं है, वायर गॉजेस नहीं है, या वायर गॉजेस अगर टूटा हुआ है, या वायर गॉजेस में सूट यानी कि वो जो काला काला आग जलने से निकलता है वो अगर उसमें जमा हो गया है, तो उस केस में क्या होगा, फ्लेम सेफ्टी लैम्प ठीक से काम नहीं करेगा। ठीक से काम नहीं करने का सेंस क्या है कि वो जो गर्म गैसेस बाहर निकल रहे हैं उससे प्रॉपर तरीके से हीट को एब्जॉर्ब करके डिसिपेट नहीं कर पाएगा, तो उस केस में क्या होगा, आग लगने और एक्सप्लोजन होने का खतरा बना रहेगा। तेल सेफ्टी बत्ती टूटा हुआ है, डैमेज है, आप क्या करेंगे? अगर तेल सेफ्टी बत्ती टूटा हुआ है, डैमेज है, तो उसको हम लोग अंडरग्राउंड में ही बुझा देंगे और उसको बाहर ले आएँगे, उसको और आगे लेकर के नहीं जाएँगे, उससे हम लोग किसी भी टाइप का एक्यूमुलेशन टेस्ट और परसेंटेज टेस्ट नहीं करेंगे।
तेल बत्ती सेफ्टी बत्ती से मीथेन जांच करने का रेंज क्या है? तो नॉर्मली हम लोग तेल सेफ्टी बत्ती से डेढ़ परसेंट से लेकर के 4.5 परसेंट तक जांच कर सकते हैं, ठीक है। डेढ़ परसेंट से कम जांच करना एग्जैक्ट थोड़ा कठिन है और 4.5 परसेंट से ज़्यादा ज़्यादा जांच करने की आवश्यकता नहीं है। अगर 4.5 परसेंट से ज़्यादा अगर कहीं गैस है तो तुरंत हम लोग उस एरिए से बाहर निकल जाएंगे और वहाँ पर सफिशियंट वेंटिलेशन करेंगे और मीथेन को डाइल्यूट करेंगे और 1.25 परसेंट से कम लाएंगे। तेल सेफ्टी बत्ती में व्यवहार होने वाले तेल का नाम बताएं। तो हम लोग नॉर्मली पेट्रोल यूज़ करते हैं। वैसे हमको नियम से Esso solvent spirit S B P fourteen twenty five use करना है, लेकिन वो क्या होता है, जेट फ्यूल जो एरोप्लेन्स में यूज़ होता है वो फ्यूल होता है, तो वो लोकली अवेलेबल नहीं होता, इसलिए हम लोग पेट्रोल यूज़ करते हैं। भूमिगत खान में ले जाने के पहले तेल सेफ्टी बत्ती को कौन जांच करेगा? तो फ्लेम सेफ्टी एक लैंप रूम रहता है, वहाँ ऑथोराइज्ड पर्सन रहता है, वो लोग सभी उसको जांच करके ठीक करता है। लेकिन जो ओवरमैन या माइनिंग सरदार जो भी फ्लेम सेफ्टी लैंप को लेके जा रहा है वो एक बार प्रॉपरली देख लेगा कि कहीं कोई पार्ट टूटा हुआ तो नहीं है, सब पार्ट्स ठीक से प्रॉपरली असेंबल है कि नहीं है, और असेंबल है कि नहीं है पार्ट्स तो वो हिला के देखेगा तो उससे कोई आवाज़ नहीं आना चाहिए, और वो आग के ऊपर फूंक मार के देखेगा ग्लास के ऊपर, ठीक है, तो वो फ्लेम हिलना नहीं चाहिए। आप तेल सेफ्टी बत्ती किसको देंगे? तो हम लोग नॉर्मली अगर कोई माइनिंग सरदार या ओवरमैन अंडरग्राउंड लेके गया है फ्लेम सेफ्टी लैम्प, तो वो किसी पर्सन को उसका चार्ज देगा, वो जिसको तिसको भी वो फ्लेम सेफ्टी लैम्प को नहीं सौंप देगा, ठीक है। तेल सेफ्टी बत्ती द्वारा जांच करने के दरमियान बुझ गया, आप क्या करेंगे? अगर बुझ गया, अगर वो जी एल सेवन है तो हम लोग उसको फिर से रिलाइट कर सकते हैं, और अगर जी एल फिफ्टी है तो उसको हम लोग रिलाइट नहीं करेंगे, उसको चाहे तो हम लोग बाहर फ्रेश एयर बेस पे लेके आएंगे, फिर से जलाएंगे, या फिर कहीं कहीं अंडरग्राउंड माइंस में परमिशन के साथ कहीं कहीं रिलाइटनिंग स्टेशन बनाया जाता है, तो वहाँ ले जाके उसको हम लोग जला सकते हैं, ठीक है। जिस जगह पे बुझा है वहाँ पर उसको तुरंत हम लोग जलाने का कोशिश नहीं करेंगे। कितने प्रतिशत ऑक्सीजन तक फ्लेम सेफ्टी लैंप जलेगा? सत्रह परसेंट से अधिक, हाँ ठीक है, तो सत्रह परसेंट से अधिक तक ही फ्लेम सेफ्टी लैंप जलेगा, ठीक है। अगर सत्रह परसेंट से कम हो जाएगा ऑक्सीजन तो फ्लेम सेफ्टी लैंप नहीं जलेगा, वो बुझ जाएगा। किसी फेस में बीस परसेंट मीथेन गैस है, क्या होगा? तो किसी फेस में अगर बीस परसेंट मीथेन गैस है तो वहाँ पर ऑक्सीजन हमारा कितना होगा, तो हम लोग कैसे निकालेंगे? तो बीस परसेंट मीथेन है तो वहाँ एयर कितना है, एटी परसेंट है, ठीक है। और ऑक्सीजन कितना होता है, एयर का वन फिफ्थ भाग, तो एटी, एटी परसेंट का वन फिफ्थ भाग हो जाएगा सोलह परसेंट। तो सोलह परसेंट में क्या होगा, फ्लेम सेफ्टी लैम्प हमारा नहीं जलेगा, बुझ जाएगा। और अगर कहीं बीस परसेंट मीथेन है तो वहाँ पर क्या होगा, एक्सप्लोजन तो अभी नहीं हो पाएगा, लेकिन वो capable of forming explosive mixture है। कहीं और से उस वहाँ पर अगर हवा लीक होता है तो मीथेन का परसेंटेज अगर 14.8 परसेंट से कम हो जाता है और उसको अगर सफिशिएंट सोर्स ऑफ इग्निशन मिलेगा तो उसमें एक्सप्लोजन हो सकता है, ठीक है। एस्पिरेटर बल्ब तथा टेलीस्कोपिक प्रोब से क्या समझते हैं? तो एस्पिरेटर का यूज़ किया जाता है एयर सैंपल्स को कलेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या करते हैं, दबाते हैं और दबाते हैं तो एयर को सक करता है और छोड़ते हैं तो उसके अंदर एयर भर जाता है, ठीक है। आप कब कहेंगे कि प्रतिशत जांच में गैस पाए जाने पर आप क्या करेंगे? अगर कहीं पर 1.25 परसेंट से ज़्यादा गैस पाया जा रहा है तो हम लोग सबसे पहले वहाँ का बिजली काट देंगे और वहाँ से सब आदमी को बाहर निकालेंगे और वहाँ तत्काल ऑक्सिलरी फैन के मदद से वहाँ पर वेंटिलेशन करेंगे और मीथेन के परसेंटेज को 1.25 से कम करेंगे, ठीक है। मिथेनोमीटर से कितने प्रतिशत गैस जांच किए जा सकते हैं? तो मिथेनोमीटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल पे काम करता है। इससे हम लोग क्या करते हैं, मीथेन गैस को टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग बहुत कम परसेंट, 0.5 से भी कम परसेंट को जांच कर सकते हैं। आप एक ड्रिल होल बोर होल में गैस जांच कैसे करेंगे? तो देखो मिथेनोमीटर में क्या होता है कि एक ऑक्सिलरी पाइप रहता है, पतला टाइप का पाइप, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उस होल्स में उस होल में उस पाइप को डाल देंगे और वो पाइप का दूसरा एंड मिथेनोमीटर से कनेक्टेड होता है, तो मिथेनोमीटर वहाँ से एयर को सक करेगा और उसके थ्रू हम लोग टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। गरम गैस के विस्फोटक सीमा क्या है? तो वो है 5.4 से 14.8। तो एक क्वेश्चन और आता है कि मीथेन क्या है और फायर डैम क्या है, दोनों में अंतर क्या है? तो मीथेन एक गैस है जिसका केमिकल कंपोजिशन सी एच फोर है, ठीक है। और फायर डैम क्या है? तो जब मीथेन और एयर के मिक्सचर को हम लोग फायर डैम बोलते हैं। उसी तरह सी ओ और एयर के मिक्सचर को हम लोग वाइट डैम बोलते हैं। एच टू एस और एयर के मिक्सचर को हम लोग स्टिंक डैम बोलते हैं। तो मीथेन एक गैस है जिसका फिक्स्ड केमिकल कंपोजिशन है, यानी कि ये एक भाग कार्बन और चार भाग हाइड्रोजन से बना हुआ है। लेकिन मीथेन और एयर के मिक्सचर को हम लोग क्या बोलते हैं, फायर डैम बोलते हैं, ठीक है। गर्म गैस के विस्फोटक मिश्रण से आप क्या समझते हैं? तो विस्फोटक मिक्सचर वही है कि जब मीथेन और एयर फाइव, मीथेन एयर में 5.4 से 14.8 परसेंट के बीच हो और ऑक्सीजन की परसेंटेज 12.5 परसेंट से ज़्यादा हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, विस्फोटक है, ठीक है।
ब्लोअर तथा आउटबर्स्ट में क्या अंतर है? ब्लोअर ऐसा है कि कहीं से क्या हो रहा है कि गैस मीथेन का थोड़ा थोड़ा लीक कर रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं वहाँ से ब्लोअर टाइप का मीथेन निकल रहा है। और आउटबर्स्ट क्या है कि पूरा वो एरिया अचानक से फट जाए और वहाँ से मीथेन बहुत ह्यूज क्वांटिटी में बाहर आए, उसको हम लोग आउटबर्स्ट बोलते हैं। ऑक्सीडेशन, कंबशन, एक्सप्लोजन तथा डिटोनेशन में क्या अंतर है? ऑक्सीडेशन क्या है कि ऑक्सीजन किसी भी चीज़ के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो किसी भी चीज़ के साथ रिएक्ट कर रहा है, जैसे सपोज कार्बन के साथ रिएक्ट कर सकता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेशन। वो रिएक्शन बहुत स्लो होता है, ठीक है। कंबशन क्या होता है कि जलना, कोई भी चीज़ ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जल रहा है तो उसको हम लोग कंबशन बोलते हैं। एक्सप्लोजन क्या होता है? Explosion is a sudden combustion, कोई कंबशन जब बहुत अचानक से हो, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सप्लोजन बोलते हैं। तो एक्सप्लोजन का क्या होता है? प्रोपेगेशन वेव, जो एक्सप्लोजन जो फैल रहा है, आग के फैलने का रफ्तार वो 2500 मीटर पर सेकंड से ज़्यादा होता है, ठीक है। और डिटोनेशन क्या होता है कि जब हम लोग किसी डिटोनेटर को एक्सप्लोड करते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग डिटोनेशन बोलते हैं। तो डिटोनेशन में भी एक्सप्लोजन वेव का प्रोपेगेशन का स्पीड 2000 मीटर पर सेकंड से ज़्यादा होता है, ठीक है। लैग ऑन इग्निशन से आप क्या समझते हैं? तो जैसे किसी भी चीज़ को हम लोग जलाने के लिए उसमें सबसे पहली बार जब आग के कांटेक्ट में उसको लाए और कुछ तो वो तुरंत उसमें आग नहीं पकड़ जाता है, कुछ टाइम लेता है, तो वो जो टाइम लेता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Lag of, lag on ignition. जैसे सपोज मीथेन एयर मिक्सचर है, उसको हम लोग एक्सप्लोड कराना है, तो हम लोग क्या किए कि एक source of heat sufficient intensity का एक आग का स्रोत के कांटेक्ट में मीथेन एयर मिक्सचर को लाए, तो वो तुरंत आते ही उसमें आग नहीं पकड़ जाएगा, तुरंत वो एक्सप्लोड नहीं होगा, वो कुछ टाइम लेगा, गर्म होगा, वो एक पार्टिकुलर टेम्परेचर तक पहुंचेगा, फिर उसमें एक्सप्लोजन होगा। तो इस टाइम पीरियड जब उसमें हम लोग आग लाए और एक्सप्लोजन हुआ, तो इस टाइम पीरियड को हम लोग लैग ऑन इग्निशन बोलते हैं। तो लैग ऑन इग्निशन बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि इग्निशन सोर्स का इंटेंसिटी कितना है। जैसे सपोज साढ़े छः सौ से साढ़े सात सौ डिग्री सेल्सियस के बीच है मीथेन का इग्निशन टेम्परेचर, तो इस टाइम में लैग ऑन इग्निशन है दस सेकेंड है। हज़ार डिग्री सेल्सियस पे अगर है इग्निशन सोर्स है तो उस केस में lag on ignition one second रहता है, ठीक है। पाँच परसेंट से कम तथा पंद्रह परसेंट से अधिक मीथेन रहने पर विस्फोट क्यों नहीं हो सकता है? तो पाँच परसेंट से कम अगर मीथेन है तो उस केस में क्या है कि मीथेन सफिशिएंट क्वांटिटी में नहीं है, मीथेन इतना ज़्यादा नहीं है कि उसमें एक्सप्लोजन हो पाए। और पंद्रह परसेंट से ज़्यादा मीथेन रहने में क्या है कि ऑक्सीजन का कमी है, इस कारण उसमें एक्सप्लोजन नहीं हो पाएगा। तो एक्सप्लोजन होने के लिए दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सपोज मीथेन एयर एक्सप्लोजन होना है, मीथेन सफिशिएंट क्वांटिटी में हो प्लस ऑक्सीजन भी सफिशिएंट क्वांटिटी में हो। अगर मीथेन कम है ऑक्सीजन ज़्यादा है तो भी एक्सप्लोजन नहीं हो पाएगा, अगर मीथेन बहुत ज़्यादा और ऑक्सीजन कम है तो भी एक्सप्लोजन नहीं हो पाएगा।
तो एक राइट परसेंटेज है मीथेन एयर एक्सप्लोजन होने के लिए, वो परसेंटेज हमको कोवार्ट डायग्राम से पता चलता है, ठीक है। तो सपोज 14.8% मीथेन है तो उस केस में मिनिमम कितना परसेंट ऑक्सीजन होना चाहिए एक्सप्लोजन के लिए, तो हम लोग कोवार्ट डायग्राम से उसको देख के बता देंगे, तो वो 16-17% के करीब रहता है, ठीक है। और कभी भी एक्सप्लोजन 12.5% से कम ऑक्सीजन में नहीं होगा। कोल डस्ट का मीथेन एयर मिक्सचर में ज्वलनशीलता में क्या असर पड़ सकता है कि अगर कोल डस्ट है तो मीथेन एयर मिक्सचर ज़्यादा एक्सप्लोड करेगा, कम एक्सप्लोड करेगा, ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, कम टेम्परेचर चाहिए, तो कोल डस्ट क्या करता है, मीथेन एयर मिक्सचर को और ज़्यादा एक्सप्लोजिव बना देता है। तो कोल डस्ट अगर ज़्यादा है तो कम मीथेन में भी एक्सप्लोजन हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> भूमिगत कोयला खानों में CO2 gas की परसेंटेज मात्रा बढ़ने के क्या-क्या कारण है? तो CO2 gas बहुत सारा कारण से बढ़ता है, जैसे कि ऑक्सीडेशन होता है कार्बन का, स्पॉन्टेनियस हीटिंग होता है, मशीन जलने के कारण होता है, लाइट्स जो जल रहे हैं, फ्लेम सेफ्टी लैम्प जो जल रहे हैं, एक्सप्लोजन जो हो रहा है, बहुत सारा मशीन्स है जो डीजल से चल रहा है, तो वो सब गैसेस के कारण एक्सप्लोजन होता, वो सॉरी CO2 gas emit होता है। आपको CO2 gas कहाँ मिलेगा? तो CO2 gas mines के हर पार्ट में लगभग मिल ही जाएगा, ठीक है। और वो CO2 gas कहाँ मिलेगा, ऊपर मिलेगा कि नीचे मिलेगा? तो CO2 gas चूँकि हवा से भारी है तो ये क्या होगा, नीचे बेस में, ग्राउंड लेवल में हमको ज़्यादा मिलेगा। भूमिगत कोयला खानों में सीओ गैस कैसे बनती है? तो सीओ गैस बनने का भी करीब करीब वही कारण है। तो सीओ गैस ज़्यादा तब बनती है जब स्पॉन्टेनियस हीटिंग होती है। तो ज़्यादा किसी माइंस में अगर सीओ गैस पाया जा रहा है तो इसका अर्थ है कि वहाँ पर स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो रहा है। तो सीओ स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसको हम लोग को पता ग्राहम्स रेशियो की मदद से चलता है। तो ग्राहम्स रेशियो क्या है कि रेशियो है ये सीओ प्रोड्यूस्ड की कितना सीओ बन रहा है by oxygen consumed into hundred percent. तो ग्राहम्स रेशियो को हम लोग परसेंट में बताते हैं, ठीक है। तो अगर ग्राहम्स रेशियो कहीं 0.5 से 1 तक है तो मतलब नॉर्मल है किसी भी कोल माइंस के लिए। क्यों? क्योंकि हर माइंस में सीओ प्रोड्यूस होता ही है। अगर 1% से ज़्यादा है इसका अर्थ है कि स्पॉन्टेनियस हीटिंग है। अगर दो पर दो परसेंट से ज़्यादा है तो स्पॉन्टेनियस हीटिंग क्या है, एडवांस स्टेज में है। और 3% से ज़्यादा है ग्राहम्स रेशियो, इसका अर्थ है एक्टिव फायर लगा हुआ है। तो हम लोग स्पॉन्टेनियस हीटिंग को किस चीज़ से निकालते हैं, तो हम लोग ग्राहम्स रेशियो की मदद से बताते हैं कि किसी भी माइंस में स्पॉन्टेनियस हीटिंग है कि नहीं। ग्राहम्स रेशियो निकालने के लिए हम लोग एयर सैंपल कहाँ से कलेक्ट करते हैं, तो एयर सैंपल हम लोग रिटर्न माइंस के रिटर्न एयर से करते हैं, ठीक है।
अब सीओ गैस की जांच आप कैसे करेंगे? तो सीओ गैस का जांच करने के लिए हमारे पास दो तीन मेथड है। एक पहला है टॉक्सीमीटर से कर सकते हैं या उसको सीओ डिटेक्टर भी बोलते हैं। दूसरा मेथड है हम लोग मल्टी गैस डिटेक्टर से कर सकते हैं, उसे पांच गैसेस का टेस्ट किया जाता है। और तीसरा मेथड है हम लोग मुनिया बर्ड को लेकर के जाते हैं। मुनिया बर्ड क्या होता है कि वो 200 ppm में तल्ली पे बैठ जाता है, वो हिलना डुलना बंद कर देता है, उससे ज़्यादा वो गिर जाता है। तो वो बुक में डिटेल्स में दिया हुआ है, तो उसको एक बार आप लोग पढ़िएगा। तो उसके मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, सीओ को डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आगे का पार्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ना।